Hello friends, welcome back to my channel, मैं हूँ आनद और आप देख रहे हैं Planet Blow आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं हैं हैंस्टर्स के केज के बारे में हैंस्टर्स का केज और उसका सेटप बहुत इंपोर्डेंट होता है हैंस्टर के लिए तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो फ्रेंड्स ये देखे ये मेरा पुराना वाला केज आपने और भी कई वीडियो में देखा होगा और इस केज में मैंने अपने हमस्टर्स रख दी हैं और किनारे से बांडरे लगाई है इसमें लीटर मटेरियल भी डाल दिया है एक वील है और ये देखे ये फेमेल यहाँ पर सो रही है और मेल भी यहीं कहीं होगा ये देखे यहाँ पर मेल है ये देखे निकल गया बाहर तो मैंने अभी यह simple setup दिया हुआ है और जैसा आप screen पर आप देख सकते हैं काफी complicated systems भी बनाते हैं लोग अपने cage में और काफी अलग setup रखते हैं जैसा कि आप यहाँ पर यह देख सकते हैं यह कितने अलग-अलग type के cage हैं और hamsters को यह पसंद भी है वो जितने ज़्यादा complicated setup में रहेंगे यहाँ से वहाँ निकलना पाइप में और जितना वो busy रहते हैं उनको बहुत अच्छा लगता है यह सब खेलना लेकिन फिलाल मेरे पास जो materials थे जो item थे मैंने लगाए और इसमें wheel था और wheel बहुत important होता है hamster के लिए वाले cage में आप देख सकते हैं यहाँ एक female सो रही है और बाहर यह सो रहा है और इसमें भी wheel लगा हुआ है इस cage में फिलाल मैंने इनको एक दो दिन के लिए ही रखा था और फिर उसके बाद मैंने बड़े cage में setup कर दिया और cage setup की बात है आप वैसा cage setup कर सकते है और यह देखे हाद जोड के इतने अच्छे से सो रही है तो अभी फिलाल यह मैंने छोटे वाले cage में से इनको निकाल के बड़े cage में कर दिया है तो दोनों ही setup आपने मेरे देख लिए जिसमें छोटा और बड़ा cage दोनों था और इसमें liter material होना बहुत जरूरी है क्योंकि liter material इनको ठंडा रखता है और wheel होना क्यों जरूरी है यह देखे यह wheel में बहुत अच्छे से running कर रहा है और फिर बाहर निकला बाहर देखा, खाना खाया और फिर भाग के wheel चलाना सुरू तो यह इन hamsters की फिद्रत है यह इनकी आदत है यह wheels पे भागते हैं खुद को ठकाते हैं और फिर अच्छे से आराम की निंद लेके सो जाते हैं और अभी जैसे कि आपने देखा वीडियो में female कितने अच्छे से सो रही थी इससे पहले उसने भी बहुत running की थी और उसकी clip मैं बना नहीं सका क्योंकि phone battery low थी तो अभी आप देखिए यह फिर भाग रहा है फिर बाहर निकलेगा थोड़ा सा खाएगा और फिर अंदर चला जाएगा तो cage setup hamster के लिए खास तोर पे hamster के लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि अगर cage छोटा हुआ उसमें लिटर material नहीं हुआ और एक wheel नहीं हुआ तो कुछ न कुछ problem सा सकती है और लिटर material तो ज़रूर रखे लिटर material हम बोलते इसको है यह जो आप नीचे के तरफ बिच्छा हुआ देख रहे है और आपने वीडियो में भी पहले देखा होगा cage के अंदर कुछ बुरादा सा था तो उसके उपर में एक वीडियो बनाने वाला हूँ और उस वीडियो को जरूर देखिएगा तो फ्रेंड्स उमीद है वीडियो पसंद आई होगी अगर पसंद आए तो प्लीस लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन दबा दें और भी नई वीडियो जाएंगी आपको फ्री में नोडिफिकेशन मिल जाएगा तब तक के लिए थैंक्स फ़र वचिंग वीडियो